जय हिंद दोस्तों, मैं Ranveer Singh स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का आपके परिवार math and GS classes में। तो दोस्तो हम लोग बात करने वाले हैं और जैसा कि आप जानते हैं 15 दिसंबर से पेपर है, ठीक है, एनटीपीसी का, है ना। और अब आज से मात्र दो माह बचे हैं और आपको डेली करंट, करंट अफेयर तो मिलेगा ही, यानी कि सारे के सारे देखिए जीएस जो होता है सब करंट अफेयर सब मिक्स करके वो सब आएगा। 30 मैथ्स, ठीक है, उसके बाद 30 रीजनिंग और बचे हुए 40 ये जीएस पोर्शन से, ठीक है। तो इन सब का आपको डेली का डेली प्रैक्टिस सेट मिलता रहेगा, ठीक है, सभी का। और प्रैक्टिस सेट बहुत जरूरी है, प्रैक्टिस कर लीजिए या उसको टेस्ट सीरीज के रूप में लीजिए, ठीक है। पहले आप टेस्ट के एज ए टेस्ट लीजिए और उसके बाद आपका प्रैक्टिस भी हो जाएगा कि हाँ ये वाला सही था, और अन्य बातें जो होंगी साथ में वो तो होंगी ही, ठीक है। तो रेलवे स्पेशल ये सेट चल रहा है और उसको आप देखिए, कंटिन्यू देखते रहिए और बने रहिए चैनल के साथ। सब्सक्राइब नहीं है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए जिससे मिल सकेगा नोटिफिकेशन सबसे पहले। और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, वीडियो को लाइक कर दीजिए प्यारा सा। और सफलता का जो एकमात्र कुंजी है, सीधी सी बात है, वो क्या है? प्रैक्टिस, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस। तो लेट्स स्टार्ट द प्रैक्टिस, ठीक है। ये प्रश्न जो था पिछला सेशन का था, तो भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं, तो क्या बात करना है, करेक्ट आंसर जो हो जाएगा 12, या आपका आ, आपने आंसर ए बी सी जो भी है आपने दिया होगा और कुछ लोगों ने दिया था आंसर सही, ठीक है। बाकी जो शुरुआत में हम देखें तो 8 अनुसूचियां थी, ठीक है, शुरुआत में जब हमारा संविधान लागू हुआ, और 395 अनुच्छेद थे। आज भी 395 ही हैं, लेकिन क ख ग मिला करके सारे संविधान संशोधन जो होते जा रहे हैं, तो लगभग 470 कह लें या 465 अभी भी रटाया ही कहेंगे प्लस एबोव, ठीक है। और 22 भाग, ठीक है, 22 भाग से 24 भाग हो गए हैं, ठीक है, तो ये याद रखेंगे। चलिए हम लोग आगे चलते हैं फटाफट। इससे जो है आपका और कैसे क्या प्रश्न बनते हैं वो भी एक दायरा समझ में आएगा। और दूसरी बात क्या है, और सीधी सी बात है, ये कुंजी है, ठीक है, सफलता के लिए सीधी सी बात है। तो ठीक है, स्टार्ट करते हैं, ध्यान से देखते रहिए, अपना ठीक करते रहिएगा आपका कितना सही हुआ। पहला क्वेश्चन, निम्न में से किस निकाय ने प्रदूषण व्यवस्था और पर्यावरणीय स्वास्थ्य यानी कि पी एम ई एच कार्यक्रम की शुरुआत करी है, ठीक है, तो किसने ऐसा शुरू किया है?
तो ऑप्शन है संयुक्त राष्ट्र, विश्व bank, Asian bank, European bank. तो किसने प्रदूषण व्यवस्था के लिए पर्यावरण स्वास्थ्य पीएमईएच स्टार्ट करी है, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? विश्व बैंक, ठीक है। आप कल्पना भी नहीं कर सकते थे कि विश्व बैंक भी शुरू करेगा, वो भी स्वास्थ्य के लिए। तो आप कहाँ जा सकते थे? संयुक्त राष्ट्र में, है ना, यूएन की तरफ। तो इसलिए ये गलती हो जाती है आमतौर पे। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? विश्व बैंक, ठीक है। चलिए आगे, हाँ ठीक है, वो सही हो गया। चलिए नेक्स्ट आगे चलते हैं हम लोग। देश में सबसे बड़ा सार्वजनिक क्षेत्र का संगठन है, क्या है? रेलवे, एयरवेज, लौह एवं इस्पात संयंत्र, इनमें से कोई नहीं। तो सभी लोग जानते हैं जो सार्वजनिक क्षेत्र का संगठन है सबसे बड़ा जो है वो रेलवे है, और वो अब इस समय पीपीटी पे आमतौर पे ज्यादा काम कर रहा है, ठीक है। तो पीपी पीपीटी होता है जो भी हो, यानी पर, पब्लिक पार्टनरशिप और आ, पता नहीं है, कंफ्यूजन है मुझे। तो प्राइवेटाइजेशन होने का मतलब ये सिर्फ पब्लिक प्राइवेट जो है सेक्टर इसमें मिलके काम करेंगे, है ना। एक तरीके से हम कहते हैं तो ठेका लिया जाता है, टेंडर। वैश्वीकरण से क्या तात्पर्य है? वैश्वीकरण का जो शुरुआत में तात्पर्य था, सीधी सी बात है, सभी समाज को यानी कि विश्व समाज को एक इकट्ठा होकर के सारे काम धाम को देखना और आयात निर्यात पे मतलब सुविधा, सुलभ सुविधाएं उपलब्ध करी जाए, ये कुछ मामला था। देखते हैं, अपनी अर्थव्यवस्था विश्व अर्थव्यवस्था में सामंजस्य स्थापित करना, उसके बाद कानून में ढील देना, आयात निरा, आयात निर्यात पर अंकुश, अंकुश लगाना ही नहीं था, ढील, कानून पे ढील देने का कोई मतलब नहीं था। तो पहला असर तो ये हो ही गया है, तो इसमें अंकुश नहीं होगा जबकि इसमें ढील दिया जाएगा, ठीक है, है ना, आयात निर्यात पे। तो ये सब चीजें हुई थी। तो करेक्ट आंसर फिलहाल इसका क हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। भ्रष्टाचार को नियंत्रित करने के लिए भारत सरकार का गठन संगठन कौन सा है जो भ्रष्टाचार को नियंत्रित करता है? केंद्रीय सतर्कता आयोग, सुप्रीम कोर्ट, केंद्रीय जांच ब्यूरो, नौकरशाही। तो कौन सा हो जाएगा करेक्ट आंसर? फटाफट आप चेक कर लीजिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा केंद्रीय सतर्कता आयोग, ठीक है, जिसे सीवीसी भी कहा जाता है। तो करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, है ना। तो और इसका अगर हम कहें तो सिफारिश जो है उन्नीस सौ चौंसठ में हम कहेंगे, स्थापना भी कह सकते हैं, उन्नीस सौ चौंसठ में इस इसका गठन किया गया, ठीक ठीक है। तो वो आज भी चल रहा है, ठीक है।
और बस ठीक है, आगे चलते हैं। निम्न में से कौन सा स्टेडियम भारत का पहला सौर ऊर्जा से लैस खेल स्थान है? अभी आपका चल रहा है आईपीएल, तो इससे संबंधित तो क्वेश्चन बनेंगे बनेंगे। तो इसका कौन सा हो जाएगा? वानखेड़े स्टेडियम जो मुंबई में है, इससे ये भी क्लियर हो जाएगा। Chinnaswamy stadium Bengaluru, Eden Garden Kolkata में है, ठीक है। और फिरोज शाह कोटला जो नई दिल्ली में, फिरोज शाह कोटला जो है नई दिल्ली में है। और तो फिलहाल इसका जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, जो पूरी तरीके से सौर ऊर्जा से परिपूर्ण है, लैस है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा चिन्ना स्वामी, ठीक है। करेक्ट आंसर चिन्ना स्वामी जो 2015 में कंप्लीट हो गया था, ठीक है। सॉरी फॉर दिस। चलिए, और इसमें जो है सौर ऊर्जा की बात करें तो 400 किलोवाट सौर ऊर्जा का इसमें जो है क्षमता है, ठीक है, 400 किलोवाट, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे। तो पूरी तरीके से क्या है, सौर ऊर्जा से लैस हो गया है चिन्ना स्वामी स्टेडियम। वसी पदार्थ ज्यादा खाने से क्या हो जाएगा? मोटापा, कमजोरी, वजन में कमी, सभी। तो इसका तो ऐसे ही करेक्ट आंसर आप सभी जानते हैं, ठीक है। तो इसमें ज्यादा बात करने की जरूरत नहीं है, इस ये तो सबका सही हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मोटापा, ठीक है। ऐसा भी प्रश्न पूछता है, वह कौन सा मुख्य कारक था जिससे जिससे शहरीकरण के स्वरूप में पर गहरा प्रभाव पड़ा? तो शहरीकरण के स्वरूप पर गहरा क्या? औद्योगिकीकरण, आधुनिकीकरण, वैश्वीकरण, उदारीकरण। तो वैश्वीकरण मतलब ये हमें पता है ग्लोबल से संबंधित है, पूरे विश्व से संबंधित है। आधुनिकीकरण और उदारीकरण औद्योगिकरण में मामला हमें समझना है। तो इन सब में जो हो जाएगा, सबसे ज्यादा जो प्रभाव पड़ा है शहरीकरण के स्वरूप पर वो औद्योगिकीकरण, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? औद्योगिकीकरण की वजह से, है ना, जैसे मशीनें वगैरह सब लग रही हैं, तो बहुत सारी चीजें और इससे प्रभावित हुई हैं, ठीक है। ज्यादा इसमें क्या है, बहुत सारी चीजें हैं ना औद्योगिकीकरण से, पॉल्यूशन वगैरह, दुनियादारी इधर उधर, जहाँ औद्योगिक ज़्यादा लग गए वहाँ लोग रहने लगे, तो भाई रेंट, एक ऐसे भी आप सोच सकते हैं कि जहाँ पे उद्योग धंधे ज़्यादा होते हैं वहाँ पे लोग काम करने के लिए जाएंगे, तो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वहाँ लोग इकट्ठा होंगे तो चीज़ें उपस्थित करानी होंगी, चाहे वो रूम किराया, दुनियादारी जो भी हो, सब कुछ, ठीक है, बाजार, दुकानें, ये सारी। तो इसीलिए उसको हम लोग कह लेंगे। फिलहाल देखते हैं सामान्य व्यक्ति का औसत बौद्धिक स्तर क्या है। आईक्यू जो है सामान्य स्तर पर मनुष्य का कितना होता है? तो <clears throat> ये हमें बताना है। तो पहला क्या हो जाएगा, 100 से 120, 90 से 110 और 70 से 130, 50 से 100। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो आईक्यू सिस्टम का मामला है वो 90 से 110 पे होता है, ठीक है, सामान्य स्तर पे, जिसका बढ़ गया ये भी याद रखेंगे। तो ये औसत मान है और 120 से जो अधिक होता है वो बहुत बेहतर होता है, ठीक है। 120 प्लस जो है बहुत बेहतर लोग होते हैं, मतलब उनका जो मानसिक आईक्यू है, सोचने समझने की क्षमता वो बहुत ज़्यादा बेहतर होती है। लेकिन अगर बात करें ट्वेंटी सिक्सटी एट परसेंट या मोटा मोटी सत्तर परसेंट लोगों की बात कर लें तो उनकी जो आईक्यू है पचासी से 115 के बीच में ही होती है, ठीक है। आपको पता है ज़्यादा जो रात तक ज़्यादा जगते हैं उनकी आईक्यू बढ़ती, सोचने समझने की क्षमता बढ़ती है, मेमोराइज क्षमता कम होती है रात में ज़्यादा जगने वालों लोगों की, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से अपने आप को ढाल लीजिए, सोचना समझना ज़्यादा है या याद करना है तो रात को अच्छे से सोइए, कोई कोई भी चीज़ याद रखना है तो जल्दी चीज़ें याद रहेंगी, हो जाएंगी, लंबे समय तक याद रहेंगी। और जो सोचने समझने की क्षमता है वो आमतौर पे आपका ज़्यादा जो जगता है रात में उसका थोड़ा सा डेवलप होता है। अब पता नहीं क्यों, ये भी कोई कारण होगा, तो ये भी देख लीजिएगा। आगे चलते हैं। केंचुए में श्वसन अंग है। देखिए बायोलॉजी का कितना बढ़िया सा क्वेश्चन है। कौन सा जो अंग है श्वसन का कार्य करता है केंचुए का? फेफड़ा, गलफड़े, गीली त्वचा, इनमें से कोई नहीं। तो बड़ा प्यारा सा सवाल है, कुछ करना है नहीं। तो इसकी जो मोरिस्ट यानी कि गीली त्वचा होती स्किन, वही फे, फेफड़ा उसमें होता नहीं है, गलफड़े वगैरह तो होंगे नहीं, सीधी सी बात है। ऐसे करेक्ट आंसर आपने चुन लिया होगा, ठीक है। ये बताइए केंचुआ एक लिंगी प्राणी है या द्विलिंगी, ठीक है, ये आप बताइएगा, ठीक है। आगे बांग्लादेश की संसद को क्या कहते हैं? देखिए ये भी प्रश्न मिलता है, बांग्लादेश की संसद को क्या कहते हैं? तो राष्ट्रीय सभा, राष्ट्रीय संसद, जातीय संसद, राष्ट्रीय पंचायत। तो क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? करेक्ट आंसर हो जाएगा जातीय संसद। देखिए पता नहीं है, एक बार सुने नहीं है तो भाई सीधी सी बात है वो छूट जाएगा। अब आप आपने एक बार सुन लिया, अगर कभी भी आ गया तो आप क्या छोड़ेंगे? नहीं छोड़ेंगे ना, इसीलिए प्रैक्टिस सेट बहुत जरूरी है। क्या क्या पूछता है ये सब इससे पता चल जाएगा। और इसमें जो है वर्तमान में लगभग लगभग इस समय 350 इसमें सीटें उपस्थित है संसद में, ठीक है, उसके जिसमें से फिफ्टी परसेंट सॉरी पचास सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित हैं। तो आप इसमें निकाल सकते हैं कि कितना परसेंट बन गया है ना, तो आप ऐसे कर लीजिए, क्या दिक्कत है। तो लगभग लगभग ऐसे करेंगे तो हम लोग कितना आ जाएगा, और या तो दशमलव में ही आ रहा है, लगभग ग्यारह या बारह कह लीजिए, इतना परसेंट ही है बस, ठीक है। एक मिनट एक मिनट, सात एकम सात है, यहाँ पे तीन है ना, हाँ तो चार होगा, फिर आपका बढ़ता जाएगा उधर, ठीक है। लगभग पंद्रह परसेंट आप कह लेंगे, इसको कोई दिक्कत नहीं है। चलिए इसमें हम लोग मैथ्स ना घुसेड़े, आगे चलते हैं हम लोग। तो इसे हम लोग जाति कहते हैं। और ये आपका आपके लिए प्रश्न है, कर्क रेखा किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? ये नहीं गुजरने वाला मैंने ट्रिक बनाया हुआ है, है ना, किस किस राज्यों से होकर गुजरती है। और कर्क रेखा भारत के किस राज्य से होकर गुजरती है वो अलग की बात है, किस किस देशों से होकर गुजरती है उसका भी ठीक है। मकर रेखा किस देशों से होकर गुजरती है वो भी ठीक है। कर्क, कर्क रेखा किस देशों से है, भूमध्य रेखा, यानी कि तीनों का सबका बेहतर, बहुत बेहतरीन सा ट्रिक है, आपको मिल जाएगा। ज्योग्राफी में आप जाएंगे तो मिल जाएगा, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लीजिएगा, आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए फिर आज के लिए बस इतना ही। ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करिए, उनका भी हो सके मदद। और लगे रहिए फटाफट चैनल के साथ, है ना। आपको लगातार तीन तो इसके मिलेंगे ही, इसके तीन मिलेंगे, और प्लस मैं नंबर ऑफ क्वेश्चंस कोशिश कर रहा हूँ बढ़ जाए, तो जितना हो सकेगा फटाफट हम लोग सेट बढ़ा रहे हैं आगे, और जितना ज़्यादा हो सकेगा हम लोग सेट को प्रैक्टिस कर लेंगे, ठीक है। तो बस साथ में बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब रखिए, यानी कि नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिए, और दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चलिए ठीक है, मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।